Hello all and welcome back again in modern history series. Modern history में लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था ट्राइबल मूवमेंट के बारे में। इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Peasant मूवमेंट के बारे में। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग Peasant मूवमेंट क्या है, कैसे हुए और इसके पीछे का रीज़न क्या है। क्योंकि ये जो जितने भी मूवमेंट्स हैं अलग-अलग जगह पे हो रहे हैं, रीजनल लेवल पे हो रहे हैं, लेकिन हमें इन Peasant मूवमेंट्स में ऑर्गेनाइज्ड एक प्लानिंग देखने को मिल रही है। और किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने इनको कर्ब किया, कैसे रोका, ये सारी चीज़ें हम लोग फिलहाल देखने वाले हैं इस lecture में। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर में Peasant मूवमेंट के रीजंस क्या-क्या थे। तो यहाँ पर देखिए, पीजेंट का मतलब होता है जो फार्मर होते हैं। अब फार्मर के साथ में केस ये हो रहा था कि इंडिया में सबको पता है कि यहाँ पर सबसिस्टेंस कल्टीवेशन की जाती है। सबसिस्टेंस कल्टीवेशन का मतलब ये है कि जो भी कल्टीवेशन की जाएंगी उसमें पर्सनल यूज़ भी रखा जाएगा और साथ ही साथ में कॉमर्शियल यूज़ भी रखा जाता है। तो इस कारण से जो इंडिया के जो फार्मर हैं वो सीरियल क्रॉप ज़्यादा उगाते हैं, सीरियल क्रॉप ज़्यादा उगाते हैं, गेहूं, चावल, ये सब चीज़ें ज़्यादा उगाई जाती हैं क्योंकि इन्हें अपना कंजम्पशन भी करना होता है, इन्हें खाना भी होता है। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही लैंड रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू अलग-अलग सिस्टम आया था, लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स आए थे और ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम के लिए ब्रिटिशर्स ने अलग-अलग तरीके के सिस्टम बना रखे थे। जैसे कि, जैसे कि एक होती है आपकी permanent settlement, this is permanent settlement. इन सब के बारे में भी हम लोगों को डिस्कस करना है, लेकिन हम लोग थोड़े आगे बात करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर्स में इन लोगों को बात करेंगे। तो परमानेंट सेटलमेंट पाई थी, इसके अलावा महलवारी सिस्टम थी और साथ ही साथ में रैयतवारी सिस्टम थी। इन सिस्टम्स में लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रोमिनेंट थी वो थी परमानेंट सेटलमेंट या फिर आप बोल सकते हैं ज़मींदारी सिस्टम। इस ज़मींदारी सिस्टम में होता क्या था कि जितने भी मनी लेंडर्स थे, जो मनी लेंडर लोग होते थे, ये मनी लेंडर्स के पास में पैसा होता था और इन पैसे को लोन के फॉर्मेट में दिया जाता था फार्मर्स को। लेकिन ये मनी लेंडर के पास में भी सीमित एक लिमिटेड अमाउंट में ही तो पैसा होगा। तो मनी लेंडर को एक लालच दिया गया that you are the highest class of this society और आपका काम होता है बैंकिंग एक्टिविटी करना, यानी कि मनी लेंडिंग काम करना। तो इस कारण से अब मनी लेंडर्स केवल और केवल लोन देना शुरू कर दिए। लोन देने के लिए इन्हें कोई ना कोई एक तरीका भी तो लेना पड़ेगा जिसके थ्रू ये अपना खुद का भी रिवेन्यू पावर बढ़ा सकें। तो लोन देने के कारण से हुआ क्या, इनके पास अगर पैसे की कमी होती थी तो ये लोग ब्रिटिशर्स से जाकर के पैसे ले लेते थे। ब्रिटिशर भी पैसा फटाफट दे देते थे क्योंकि इन्हें money lender as a puppet use करना था for the exploitation of the farmers.
तो मनी लेंडर के, मनी लेंडर अगर ब्रिटिश से पैसे लेगा तो सीधी सी बात है ब्रिटिश का भी एक प्रेशर रहेगा, एक दबाव रहेगा। तो ब्रिटिशर इस दबाव के कारण से जो मनी लेंडर थे उनको जमींदार बना तो दिए थे, लेकिन कहीं ना कहीं ये जमींदारी भी एक पपेटरी फॉर्मेट में थी जो अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स को ही फ़ायदा पहुंचा रही थी। अब यहाँ पर फार्मर के साथ हुआ क्या, शुरुआत में तो सारी चीज़ें अच्छी चल रही थी बिकॉज दे वर प्रॉस्परस, लेकिन धीरे-धीरे सिस्टम में बदलाव लाया गया। अब देखिए, अचानक से कोई बंदा अमीर से गरीब नहीं हो जाता है, कंडीशंस बदलती हैं और उस कंडीशन के लिए एक पॉलिसीज़ होती हैं जिसको बदलना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर आप किसी का भी एक्सप्लॉयटेशन करना चाह रहे हैं तो। तो ब्रिटिशर्स इनको भी एक्सप्लॉयटेशन करना ही था फार्मर के लिए, तो इन लोगों ने अलग-अलग सिस्टम, अलग-अलग पॉलिसीज़ लेकर के आए। इन पॉलिसी में अगर देखा जाए तो एक पॉलिसी है जिसको बोलते हैं ददनी सिस्टम। This is ददनी सिस्टम। इस ददनी सिस्टम का मतलब ये होता था, जैसे कि अगर आज की डेट में देखें तो शुगर केन के लिए किस तरीके से सिस्टम चलता है। शुगर केन के लिए अगर आप जाएंगे, अगर आपके पास शुगर केन है, आपके पास गन्ना है, तो आप जाएंगे, जो चीनी मिल है, शुगर फैक्ट्रीज है, वहाँ पर आप अपने गन्ने को जमा कर देंगे और आपको एक टोकन मिल जाएगा। उस टोकन के मतलब कि उसकी जो मनी होगी, जो रिटर्न होगी, जो पैसे मिलेंगे, जो एफ आर पी होता है जिसको बोलते हैं फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, ये आपको टोकन के फॉर्मेट में मिल जाएगा। लेकिन इसकी कैशिंग कब करेंगे, कैश कब कराएंगे, इसे अगले सीजन में आप करा सकते हैं। यानी कि क्या हम लोग एक बोल सकते हैं ये टर्म कि फ्यूचर में आपको पैसे दिए जाएंगे। यहां पर भी सेम ददनी सिस्टम में भी यही होता था कि फ्यूचर में पैसे दिए जाएंगे, लेकिन यहां पर जैसे कि हमारे यहां अभी एफ आर पी जो डिसाइड किया जाता है वो एक मिनिमम प्राइस होती है और वो अच्छी खासी होती है, ऐसा नहीं होता है कि एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है। लेकिन उस समय जो प्राइस डिसाइड की जाती थी वो एक्सप्लॉयट करने वाली थी और फार्मर को फोर्स किया जाता था कि आप यहीं पर बेचिए। अब फार्मर सीधी सी बात है, उसके पास कोई अदर ऑप्शन तो है नहीं बेचने का, तो सिर्फ ब्रिटिशर को ही बेचते थे, भले वो कम दाम रहे। तो अल्टीमेटली जब कोई ऑप्शन नहीं रहता है तो आदमी थक करके, हार करके उसी के पास जाता है, भले ही वो एक्सप्लॉइट क्यों ना कर रहा हो। तो दन्नी सिस्टम में भी यही होता था, जहां पर पहले से प्राइस डिसाइड कर लिया जाता था, लेकिन पैसा भी अगले सीजन में दिया जाएगा, और वो भी दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा वो तो खैर ब्रिटिशर ही जाने। लेकिन अल्टीमेटली एक high level of exploitation start हो गया था। This was the first thing. इस ददनी सिस्टम को ही एक्सटेंड किया गया about the choice of the crop, choice of the crop. अब यहां पर फार्मर जो कि सीरियल पहले उगाते थे, सबसिस्टेंस कल्टीवेशन करते थे, इनको कहा गया कि अब केवल और केवल आप इंडिगो उगा सकते हैं। अब फार्मर भी बेचारे वो विवश हो गए थे। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर के ये गुलाम बन चुके थे। और गुलाम भी कैसे बने थे? इनको लोन दिया जा चुका था फार्मर को। अब ये लोन केवल और केवल इसीलिए दिए जाएंगे कि आप इंडिगो उगाइए, एक नील की कल्टीवेशन करिए, नील की फसल उगाइए, तभी केवल आपको लोन दिया जाएगा, अदरवाइज लोन नहीं दिया जाएगा। अब फार्मर के पास दो दिक्कत है। पहली दिक्कत कि इन्हें पैसे नहीं है तो लोन लेना है। दूसरा, जो अगर इंडिगो हम कल्टीवेट करेंगे तो जो भूमि है, जो सॉइल है, वो इनफर्टाइल हो जाएगी। तो इस कारण से अल्टीमेटली घूम फिर करके कोई ऑप्शन अगर हाथ में नहीं रहेगा तो अल्टीमेटली आप क्या कहेंगे, चलो भाई इंडिगो ही उगाते हैं। इंडिगो में आप क्या करेंगे, थोड़ा सा कहीं पर अगर ज़मीन वगैरह बच जाएगी तो वहाँ पर ही अपने खाने पीने भर के लिए केवल और केवल जो भी फसलें वगैरह उगाना है वो उगा लेंगे। तो ये सिस्टम किया जा रहा था। लेकिन अब ये शुरुआत थी। इस शुरुआत में हुआ क्या कि फार्मर लोन लेते गए और जब पे बैक करना हुआ तो फार्मर के पास में अब कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि इंडिगो जो उगाया जा रहा है इसकी भी जो कैशिंग करनी है वो कौन करेगा, ब्रिटिशर ही करेंगे, ब्रिटिशर ही डिसाइड करेंगे। अब यहाँ पर अंत में क्या हुआ, खाने के भी लाले पड़ जाएंगे और जब खाने के लाले पड़ जाएंगे तो फिर से लोन लिया जाएगा। और अंत में हुआ यही कि जो फार्मर है, जो अच्छा खासा पहले प्रॉस्परस होता था, अब वो डेप्ट ट्रैप में फंस गया था। डेप्ट ट्रैप में फंसने के कारण अल्टीमेटली उसकी जो लैंड थी वो लैंड अल्टीमेटली पहुंच गई थी अब मनी लेंडर के ही हाथ में। और ये मनी लेंडर भी किसका आदमी है, ब्रिटिशर का हाथ में। तो अंत में कुल मिलाकर के जो जमीनें हैं वो पहुंच जा रही हैं ब्रिटिशर के ही हाथ में। अब इस सारे सिस्टम में दो तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है। पहला, ये जमींदारी के अगेंस्ट में था, जमींदारी के अगेंस्ट में था। और दूसरा, ये लैंड रिवेन्यू टैक्स के अगेंस्ट में रहेगा, क्योंकि यही तो तरीका है एक्सप्लॉइट करने का। तो धीरे धीरे गुस्सा एक साथ कभी नहीं, एक साथ कभी नहीं निकल के आता है। जब ये पाइलअप होते आता है और जब पानी सर के ऊपर हो जाता है तो फिर एक आंदोलन निकल करके आता है और इसी को बोलते हैं Peasant मूवमेंट ऑफ India. ये Peasant मूवमेंट ऑफ India शुरुआत अगर देखें तो शुरुआत तो काफ़ी पहले से ही हो गई थी, लेकिन यहाँ पर जो सिग्निफिकेंस है वो सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंस है इसी इंडिगो मूवमेंट का। तो फटाफट हम लोग शुरू करते हैं इंडिगो मूवमेंट में क्या हुआ, कैसे हुई चीज़ें और ब्रिटिशर भी किस तरीके से इसको दबाते थे। अब देखिए यहाँ पर हम लोगों ने जब सारा सिस्टम देख ही लिया तो एक और चीज़ देख लेते हैं कि आखिर में ब्रिटिश इस पूरे के पूरे जो मोमेंट निकल करके आया है, जो भी आंदोलन निकल करके आया है, इसको रोक कैसे रहे हैं। देखिए रोकने के लिए इनका तरीका होता था कि लॉलीपॉप दो और चुप करा दो। लॉलीपॉप का मतलब ये था कि कोई भी अगर पॉलिसी वगैरह ब्रिटिश की खराब है या ज़मींदारी की खिलाफ है या फिर कहीं पर भी कुछ भी अगर गलत हो रहा है अबाउट द पीजेंट्स, ये लोग कहते थे कोई बात नहीं, हम पॉलिसी को रिव्यू कर लेंगे एक कमेटी बना करके।
कमेटी बनाई जाती थी, लोगों को ये लगता था कि आगे जा कर के सिस्टम हटेगा। कई जगहों पर सिस्टम हटा भी, चीज़ें सही की भी गई, लेकिन वो केवल और केवल दिखाने भर के लिए था। अल्टीमेटली इनका काम यही था, एक्सप्लॉइट करना। तो कंफर्टेबली ये लोग एक लॉलीपॉप लॉलीपॉप पकड़ा दिया जाता था और अल्टीमेटली जो है कमेटी बना करके रिव्यू का झांसा दे करके फार्मर का एक्सप्लॉयटेशन जैसे पहले किया जा रहा था वैसे ही बाद में भी किया जाने लगा। अल्टीमेटली ये जो पीजेंट मूवमेंट थी अंत में घूम फिर करके ये बदल गई थी 1857 के वॉर में, और तब भी अगर कमी नहीं हुई तो कांग्रेस की मदद से ये अब स्वदेशी और बाकी आने वाले जो फ्यूचर में जितने भी मूवमेंट्स हैं, जितने भी आंदोलन होने वाले हैं, उसमें पीजेंट का हमें अच्छा खासा रोल देखने को मिलता है। तो ये जो पूरी शुरुआत थी ये एक एक्सप्लॉयटेशन से स्टार्ट हुई थी, जो कि बाद में इंडिपेंडेंस स्ट्रगल बन गई। तो हम लोग आगे देखेंगे कि आखिर में कौन-कौन से स्ट्रगल्स हुए थे, किस तरीके से फार्मर ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया, तो ये आगे की कहानी है। फिलहाल जरा बात करते हैं Peasant मूवमेंट की शुरुआत इंडिया में किस तरीके से हो रही है। तो Peasant मूवमेंट में अगर बात करें तो it was part of socio social movement against British atrocities in eighteenth and nineteenth century of British colonial period. These movement had the sole purpose of restoring earlier form of rule and social relations. यहां पर जो कुछ इंपॉर्टेंट लोग हैं जो इंडिगो में बेसिकली सामने आए थे, ये थे विश्वास चरण और दिगंबर विश्वास, विष्णु चरण सॉरी। तो अल्टीमेटली ये लोग जो है वो स्टार्ट किए थे इस इंडिगो मूवमेंट को, और यहाँ पर हरिश्चंद्र मुखर्जी ने सपोर्ट किया था। हरिश्चंद्र मुखर्जी ने एक अपनी पत्रिका, एक मैगजीन भी निकाली थी जिसका नाम था हिंदू पैट्रियट। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन पे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसके अलावा दीनबंधु मित्र, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इनका नील दर्पण एक प्ले बनाया गया था, एक नाटक बनाया गया था, एक ड्रामा बनाया गया था। अब जैसे लोगों में अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए और जो ब्रिटिश की पॉलिसीज है इनको समझाने बताने के लिए and what can be the future outcome इसको दिखाने के लिए ये ड्रामा बहुत ज़्यादा सोसाइटी में फेमस हो गया था। हर जगह पर यह ड्रामा दिखाया जाता था और इसमें जो एक्टर्स होते थे, जो बेसिकली, अ, लीड रोल प्ले कर रहे होते थे, वो यही दिखाते थे कि देखिए किसान बहुत प्रॉस्परस हैं, फिर उसके बाद से किस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है और अंत में किस तरीके से ये धरातल पर आ जा रहे हैं, किस तरीके से इनकी हालत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जा रही है। तो ये जो प्ले था ये बहुत ज़्यादा फेमस होते आ रहा था और ये, ये जो प्ले था अल्टीमेटली सोसाइटी को ऑर्गेनाइज भी करते आ रहा था अगेंस्ट द ब्रिटिश पॉलिसीज़। और यही रीज़न था कि ब्रिटिशर ने इस नील दर्पण का जो प्ले था इस पर बैन लगा दिया और ये कहा कि अगर कोई भी इस प्ले को करते हुए, इस प्ले को एग्जीक्यूट करते हुए मिलेगा तो उसे हम एग्जीक्यूट कर देंगे। दैट मीन्स उसको अरेस्ट कर लिया जाता था और फिर अल्टीमेटली उसकी किलिंग हो जाती थी। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम चल रहा था। अगर इसमें देखें कि what are the possible reasons for agrarian restructuring, तो इसमें कुछ रीजंस हमें सामने देखने को मिलते हैं। जैसे Peasants were evicted from their land. अभी हम लोगों ने देखा कि मनी लेंडर के थ्रू ये लोग पैसा लेते थे और जो मनी लेंडर थे अल्टीमेटली इस ज़मीन को कब्जा कर लेते थे। तो ये कब्जा कर लेना अल्टीमेटली जो फार्मर है उसकी जो आइडेंटिटी है, जो उसकी लैंड है, वही कब्जे में ले ली गई है। The rent that peasant had to pay for their land was increased. अब ये सिस्टम भी क्या है, अलग-अलग तरीके से हुआ था। जैसे अब अगर हम देखें तो आज की डेट में एल नीनो, ला नीना ये सब आता है, तो ऐसा तो है नहीं कि आज की डेट में पैदा हुआ है, पहले भी आते रहे होंगे, पहले भी सूखा ड्रॉट पड़ता होगा, तो उस समय भी सूखा पड़ता था। और एल नीनो के बारे में आपको पता ही है कि तीन चार साल ये लगातार ही रहता है। तो जो फसलें होती हैं, जो क्रॉप्स होती हैं, वो तीन चार सात साल तक ख़राब होती रहती थी। अब इसमें भी अगर आप टैक्स एक्सप्लॉइट करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है, एक तरफ फार्मर के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, उसकी फसलें ही नहीं हो रही है और ऊपर से आप टैक्स बढ़ा दे रहे हैं, तो एक रिवोल्ट जो है वो आना ही आना था। सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है अगर व्यक्ति का, अगर सिस्टम का, अगर एक गलत एक तरीके से कह लीजिए कि बुरा टाइम चल रहा है तो उसमें सपोर्ट दिखाना होता है। Just like the Covid period, government has supported the people, उसी तरीके से अगर ड्रॉट पड़ रहा है या कोई भी सिस्टम आ रही है तो वहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करना होता है। Even in our, in after independence अगर देखा जाए तो जो ड्रॉट थी इसको डिजास्टर माना गया था और डिजास्टर के लिए एक डिजास्टर रिलीफ फंड होता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन, और एक्सप्लॉयटेशन के कारण ही लोग अब धरने पर बैठ जाएंगे। इसके अलावा atrocities by the money lenders, peasant traditional handicraft जो थे वो र्यून हो गए थे। कैसे हो गए थे? इसी ददनी सिस्टम के कारण से, क्योंकि ये जो ददनी सिस्टम था ये केवल और केवल पीजेंट फार्मर के लिए ही नहीं था, ये हैंडीक्राफ्ट या अगर कोई मिट्टी के बर्तन, टेराकोटा या कुछ भी कोई भी काम कर रहा है और जो चीज़ मार्केट में चल सकती है, ब्रिटिशर ने हर उस चीज़ को ददनी सिस्टम के अंडर में ला दिया था। The ownership of land was taken away by peasant under this zamindari rule, और ये बेसिकली किया गया था under permanent settlement, permanent settlement के दौरान में किया गया था। अब ये परमानेंट सेटलमेंट क्या है, रैयतवारी क्या है, महलवारी क्या है, कहाँ कहाँ पर फैला, कैसे आया, क्या करते थे, ये सब हम लोग सेपरेट lecture में बात करेंगे, सो डोंट वरी। मैसिव डेप्ट हो गया था, या फिर कह लीजिए जो डेप्ट ट्रैप में फंस गया था, जैसे आज की डेट में चाइना बनाता है। कॉलोनियल इकोनॉमिक पॉलिसीज कुछ ऐसी बना दी गई थी, ददनी सिस्टम टाइप की, परमानेंट सेटलमेंट की, रैयतवारी की, महलवारी की, एक्सप्लॉयटेशन की, तो ये सिस्टम हो गया था। लैंड रेवेन्यू सिस्टम जो था वो फेवरेबल नहीं था पेजेंट के लिए। यहाँ पर लेकिन एक कोटेशन है, और कोटेशन ये है कि जो इंडियन पेजेंट्स है उनका मानना था कि जो क्वीन है, बेसिकली जो ब्रिटिश की क्वीन है विक्टोरिया है, हमें उनके अगेंस्ट में नहीं जाना चाहिए because she is the one who can protect us.
तो लोगों का, फार्मर का एक विश्वास था कि जो क्वीन है वो हमारी मदद करेंगे, हमारी सहायता करेंगे। ब्रिटिशर जो होते हैं ये लोग एक्सप्लॉइट करने के लिए, लेकिन इनकी जो महारानी है वो हमें सपोर्ट कर सकती हैं, वो हमें प्रोटेक्ट कर सकती हैं। इसीलिए कोई भी इसमें से ब्रिटिश क्राउन के खिलाफ नहीं गया। ये ध्यान रखिएगा आप लोग, ब्रिटिश क्राउन के खिलाफ कोई नहीं गया था, लेकिन बाकी ब्रिटिशर के अगेंस्ट में गए थे लोग। अभी जितने भी मोमेंट्स हो रहे हैं वन बाय वन करके हम लोग मोमेंट के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो भी मोमेंट होते हैं वो दो तरीके से हो सकते हैं। एक वायलेंट हो सकते हैं और दूसरे जो है वो नॉन वायलेंट हो सकते हैं। इस पूरे के पूरे सिस्टम में सारे ही लगभग मोमेंट्स जो है वो वायलेंट गए थे, लेकिन एक मोमेंट था जो नॉन वायलेंट गया था और वो था तेभागा मोमेंट। तेभागा मोमेंट, ये ध्यान रखिएगा, तेभागा मोमेंट जो है वो नॉन वायलेंट मोमेंट था। हालांकि गांधी जी के आने के बाद से जितने भी मोमेंट थे वो सारे ही लगभग लगभग नॉन वायलेंट हो गए थे, लेकिन फिलहाल गांधी जी से पहले अगर कोई मोमेंट के बारे में बात करें तो तेभागा ही एकमात्र ऐसा मोमेंट था जो नॉन वायलेंट था। हालांकि तेभागा भी बहुत बाद में आया था, that has separate thing, but still ध्यान रखिएगा आप लोग कि अगर एमसीक्यू में पूछा जाता है कि कौन से वायलेंट थे कौन से नॉन वायलेंट थे, तो कीप इन माइंड कि तेभागा जो है वो गांधी के द्वारा लेड नहीं किया गया था, फिर भी ये नॉन वायलेंट मूवमेंट था। अब हम लोग जरा वन बाय वन करके चीज़ों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जरा इंडिगो रिवोल्ट के बारे में, जो 1850 से 1859 से 60 के बीच में हुआ था। कहाँ पर? बंगाल में एक जगह है गोविंदपुर, ठीक है, यहीं से स्टार्ट हुआ था। इंडिगो जो है वो एक चीफ कैश क्रॉप के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया था for the East India Company's investment. हुआ क्या, जो भी कॉटन क्रॉप्स या कॉटन के थ्रू जो क्लोथिंग्स वगैरह बनाई जाती थी, अब उसमें कलर्ड क्लोथिंग्स के बारे में, कलर्ड क्लोथिंग जो है ये मार्केट में डिमांड आ रही थी। तो यहाँ पर क्या है, फ्रेंच में इन्होंने क्या है कलर के लिए अच्छा खासा एक फैक्ट्री वगैरह लगा रखा था, लेकिन ये जो कलर थी वो नेचुरल ना होने के कारण से डिम पड़ जा रहा था। तो अल्टीमेटली इंडिया में क्या है, एक तो कलर जो है वो बहुत ज़्यादा, कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और साथ ही साथ में परमानेंट था। इस कारण से इंडिगो के लिए ये लोग और फ्री में भी मिल जाता था, तो इंडिगो को इन लोगों ने इंडिया में ज़्यादा ही प्रमोट किया कि भाई इसको कल्टीवेट करो। इसे नील विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। All the categories of rural population, missionary and the Bengal intelligentsia and Muslim, ये सब के सब इसके अगेंस्ट हो गए थे। ये ध्यान रखना है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एक साहब है जिनका नाम है M G Ranga. M G Ranga, M G Ranga साहब जो है वो गांधी जी का क्रिटिसिज्म किए थे, गांधी जी का विद्रोह किए थे। और ये अभी नहीं, ये बात करेंगे हम लोग जब अहमदाबाद मिल के बारे में बात करेंगे वहाँ पर, ठीक है। So this is important fact you should always keep in mind कि एक साहब थे जिनका नाम था एम जी रंगा, वो गांधी जी के खिलाफ बातें करते थे और वो इंडियन थे ऑब्वियसली।
This Indigo revolt gave birth to political movement and simultaneously national sentiment जो है अगेंस्ट द ब्रिटिश रूलर्स ये स्टार्ट हो गए थे। अंत में हुआ क्या इस इंडिगो के लिए? इस इंडिगो के लिए देखिए एक कमीशन बना दिया गया था, कमेटी बना दी गई थी और इस कमेटी के थ्रू रिव्यू किया जाना था कि इंडिगो को कैसे क्या रखना है, दैट्स ऑल। ठीक है, हमेशा देखिए एंडिंग आपको पता होना चाहिए कि आखिर में एंड किस तरीके से हो रहा है, क्या-क्या किया जा रहा है। दूसरी हमारी जो मिशन आती है, जो मूवमेंट आती है, उसका नाम है रंगपुर ढिंग मूवमेंट। इस रंगपुर में क्या चीज़ है? रंगपुर जो है ये भी बंगाल में हुआ था। कब हुआ था? 1783 के दौरान में हुआ था, बहुत पहले की बात है। It was called the first tough peasant rebellion against the East India Company. इस वजह से ध्यान रखिएगा रंगपुर ये पहला मूवमेंट था। It evidently uncovered the evils like Ijaradari system related to system of colonial exploitation. Ijaradari system, हम लोगों ने इसके बारे में बात कर रखी है। इजरेदारी सिस्टम में आप लोग को बताना है कि इजरेदारी सिस्टम किसने स्टार्ट किया था। ये मुगल्स, मुगल्स के द्वारा स्टार्ट किया गया था, किसने स्टार्ट किया था, आपको ये आंसर करना है। We have already discussed this. It paved the way for formulating a land settlement that would be permanent in nature. यहाँ पर जो एरिया था वो कौन-कौन से एरिया थे, जैसे रांची का एरिया, हजारीबाग का एरिया, पलामू का एरिया और मनभूम का एरिया। कहने का मतलब ये है एक तरीके से कि छोटा नागपुर का जो एरिया था, इस छोटा नागपुर के एरिया में, छोटा नागपुर प्लेटू, इस एरिया में ही ये पूरा धंग, रंगपुर धिंग जो है वो स्प्रेड हो रखा था। दो साल की कन्फ्रंटेशन हुई थी और अल्टीमेटली ब्रिटिशर ने इसको मॉडर्न वेपन के थ्रू हरा दिया था। ठीक है, ये काम हो गया था रंगपुर ढिंग के द्वारा। आगे बात करें तो कोल रिबेलियंस हुए थे जो 1832 में हुआ था। कोल्स अगेन ये भी छोटा नागपुर प्लेटू के ही पास में थे एंड ये एक ट्राइबल मूवमेंट भी थी जो कि पीजेंट्री फॉर्मेट में थी। मतलब ये ट्राइबल जो है वो पीजेंट थे, फार्मर थे और इन लोगों ने, हालांकि इसमें हम लोगों ने ट्राइबल में भी बातें कर रखी हैं इसकी, क्योंकि ट्राइब्स हैं, सीधी सी बात है, और ये पीजेंट में भी कर रहे हैं क्योंकि पीजेंट्री मूवमेंट है। तो ध्यान रखिएगा, अगर इन केस आपको सेपरेट करने को आता है, पूछता है कि कौन-कौन से इसमें से ट्राइबल है, कौन-कौन से इसमें से फार्मर है, तो कीप इन माइंड कुछ ट्राइबल फार्मर वाले मोमेंट में भी आते हैं। This tribe enjoyed independence underneath their chief, लेकिन ब्रिटिश एंट्री जैसे ही आती है वैसे ही उनकी इंडिपेंडेंस को खतरा हो जाता है। The hand over of tribal land and the encroachment of money lender merchant and the British laws generated a lot of pressure, जिसको कि हम लोगों ने क्या बोला था, ये लोग बाहरी लोग हैं, आउटसाइडर लोग हैं, क्या बोला गया था इनको, डिकूज बोला गया था। दिस इज डिकूज, डाकू basically. The Kol tribe planned an insurgency in 1831 to 1832, which was engaged primarily against government officers and private money lender. मतलब बेसिकली जो डिकूज थे इन्हीं के अगेंस्ट में इन लोगों ने पूरा का पूरा अपना मार्च निकाल रखा था। नेक्स्ट हमारी आती है मोपिला मूवमेंट, जो कि मालाबार में हुई थी। ये दो बार हुई थी, एक जो है आपका 1841 के दौरान में, 1841 या 1856 जो भी बोलिए, दूसरा 1921 के दौरान में हुआ था। यहाँ पर देखिए ये एक हिंदू मुस्लिम रिवोल्ट था। एक्चुअल में हिंदू मुस्लिम नहीं था, इट वॉज एक्चुअली जमींदार बेस्ड मूवमेंट, जमींदारी बेस्ड था। अब यहाँ पर दिक्कत ये है कि जमींदार जो थे वो हिंदू थे और जो कल्टीवेटर्स थे, जो फार्मर्स थे, जो पीजेंट थे, ये लोग मुस्लिम थे। अब चूंकि इस सिस्टम को रोकना था, मोपला जो रिबेलियन हुआ था इसको एक गलत अंजाम भी देना था। और अगर देखेंगे 1920 के दौरान की बात है, जिस समय खिलाफत मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से चल रहा था, जहां पर हिंदू मुस्लिम को एक साथ इकट्ठा कर दिया गया था, इस कारण से इस फार्मर और जमींदारी यानी कि एक्सप्लॉयटेशन के केस को ब्रिटिशर ने नाम दे दिया था कम्युनल रॉयट्स। क्यों कम्युनल? क्योंकि इन्होंने हिंदू मुस्लिम यहाँ पर कर दिया था कि हिंदू रूलर्स हैं, ये आपको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। और जबकि उस समय खिलाफत बहुत तेज़ी से चल रहा था, लोग बहुत मिल करके ब्रिटिश का अपोज कर रहे थे और ब्रिटिशर को ये बात बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली लग रही थी, तो इसलिए कोई ना कोई एक तरीका निकालना था। और इस कारण से यहाँ पर जितने भी खिलाफत के लोग थे, कौन-कौन से लोग थे हमारे पास खिलाफत के, खिलाफत के लोग थे गांधी, शौकत अली और अबुल कलाम आज़ाद। ये लोग फिर मोपला गए थे और वहाँ पर लोगों को समझाए थे कि क्या चीज़ है, क्या दिक्कतें हैं और ब्रिटिशर क्या कर रहे हैं आपके साथ। तो Moplah uprising was sequence of rebellion by the Moplah Muslim of Malabar region of Kerala. ये स्टार्ट कब हुआ था? ये स्टार्ट हुआ था नयनार ब्राह्मण और नबुंदिरी, ये लोग जो है बेसिकली जमींदार थे और जो मुस्लिम किसान थे या मोपला जिनको बोला जाता है, इनके अगेंस्ट में स्टार्ट हुई थी चीज़ें। मेन कॉज क्या था? Increase in land tax, security of tenure and exploitation of the poor peasants by the landlords. Revolt जो हुआ था ये हिंदू मुस्लिम ट्रैप में जाकर के फंस गया था, क्योंकि ब्रिटिशर ने यही अंजाम दे दिया था, खिलाफत मूवमेंट का ये टाइम चल रहा था। तो this was the period there was Khilafat movement was raised for the fulfilment of freedom of Muslims. 1921 uprising जो होती है, it was manifestation of long lasting agrarian dissatisfaction which was only strengthened by religious and ethnic uniqueness by the political alienation. अब यहाँ पर चीज़ें हुई क्या थी? देखिए हुआ यही था कि इन लोगों ने कम्युनल नाम दे दिया था और यहाँ पर कम्युनल राइट के नाम पर अल्टीमेटली इन तीनों लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था कि आप लोग जा करके वहाँ पर कम्युनल राइट्स को बढ़ा रहे हैं, और इस तरीके से इस मोमेंट को जो है ख़त्म कर दिया गया था। इनकी अरेस्ट हो गई और बाकी मोमेंट को दबा दिया गया था। आगे अगर बात किया जाए, नेक्स्ट हमारे पास आते हैं सैंथल रिबेलियन। अगेन देखिए ये भी रिबेलियन 1855 की है और ये भी ट्राइबल नेचर की ही है। This was also tribal in nature. It was native rebellion in the present time Jharkhand against both the British colonial authority और zamindari system by Santhal people. They planned by four Murmu brothers, चार लोग थे बेसिकली, सिद्धू कानू जिनका नाम इंपॉर्टेंट है, बाकी इसके अलावा चांद और भैरव भी लोग हैं जिनका नाम आपको ध्यान रखना है। एग्जामिनेशन में आपसे हो सकता है सिद्धू कानू ना पूछे, लेकिन चांद और भैरव जरूर पूछ लेगा क्योंकि ये उतना ज़्यादा फेमस नहीं है।
The rebellion was suppressed thoroughly and largely shadowed by the other rebellions. जिस तरीके से बाकियों को दबाया गया था वैसे ही इसको भी दबा दिया गया। नेक्स्ट आती है डेक्कन अपराइजिंग, जो कि 1875 में हुई थी। दो जगह पे हुई थी, अहमदनगर में और पुणे में। अहमदनगर और पुणे का अगर एरिया देखेंगे तो ये वही एरिया है जहाँ पर शिवाजी के पिताजी जो है बेसिकली रहते थे, यानी इलाका क्या है, मराठा का इलाका है, मराठा का इलाका है। और उस समय मराठा उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पावर में नहीं थी। तो Maratha peasant uprising against Gujarati और मारवाड़ी मनी लेंडर के अगेंस्ट में ये स्टार्ट हुई थी। हुआ क्या था? It was along with permanent settlement and British extended their presence beyond Bengal. यहां पर देखिए एक ध्यान रखिएगा, कालू राम महाजन एक साहब थे जो कि बेसिकली मनी लेंडर थे, मारवाड़ी मनी लेंडर ही थे, और इनके ही अगेंस्ट में इन्होंने क्या है कि टैक्स बढ़ा करके इनसे वसूली करना शुरू किया गया और अंत में क्या है, डेक्कन अपराइजिंग स्टार्ट हो गई थी। स्टार्ट करने वाले कौन थे? वासुदेव बलवंत फड़के। इनके ही नेतृत्व में, इनके ही लीडरशिप में मूवमेंट स्टार्ट की गई थी और इनको सपोर्ट किया था एम जी रानाडे ने। बहुत इंपॉर्टेंट पूना सार्वजनिक सभा, दिस इज पूना सार्वजनिक सभा, इन्होंने ही स्टार्ट किया था सार्वजनिक सभा। बाकी इनके बारे में हम लोग बहुत ही डिटेल में बात करेंगे एम जी रानाडे के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं हमारे लिए। Ryotwari settlement was revenue system that was introduced in the Bombay Deccan region, लेकिन अगेन यहाँ पर जमींदार ही थे जो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे थे and they were not ready to deliver the power to the ryots. Ryot जो है मतलब बेसिकली जो किसान है उनको डायरेक्टली उनका लैंड देना और उसके थ्रू रिवेन्यू कलेक्ट करना, ये उनको मंजूर नहीं था और ये काम वो करना भी नहीं चाह रहे थे और इसी कारण से ये लोग जमींदारी सिस्टम को ही ले रखे थे। रिवोल्ट स्टार्ट हुई थी पूना में and henceforth it spread to Ahmednagar. This uprising also involve social boycott of the money lender, social boycott कर दिया गया था। अंत में क्या हुआ, कैसे ये खत्म हुआ? यहाँ पर ख़त्म करने के लिए ब्रिटिशर ने क्या किया था, एक लॉ पास कर दिया था और लॉ पास करने के बाद जो भी यहाँ पर ये मनी लेंडर लोगों ने ज़मीन को हथियाने के लिए जो तरीके अपना रखे थे उसको रोक लगा दी गई थी। तो बेसिकली यहाँ पर ये फार्मर के फेवर में यहाँ पर जजमेंट आया था और इस तरीके से जो मनी लेंडर की पावर थी वो यहाँ पर ब्रिटिश फोर्सेस ने ख़त्म कर दी थी, दबा दी थी। आगे बात करें तो हमारे पास मुंडा एक विद्रोह आता है जो कि अगेन जो है ट्राइबल नेचर का है, जिसे उलगुलन भी कहते हैं, 1899-1900 के दौरान की बात है। हालांकि इसको डिस्कस कर लिए हैं, फटाफट इसको गो थ्रू कर लेते हैं। तो बिरसा मुंडा लेड हुआ था ये मूवमेंट, रांची में हुआ था, छोटा नागपुर भी बोल सकते हैं आप। The Munda conventionally enjoyed special rent as the original clearer, जो कि कुंदकट्टी ऑफ द फॉरेस्ट के एरिया में थे।
This was eroded by Jagirdar and Thekedar, arrived at trader and money lender. As a result of this rebellion, the government enacted Chota Nagpur Tenancy Act, which recognized Kunkatti right, banned Beth Begari, forced labor. तो ये भी मोमेंट अगर देखेंगे तो ये भी जो यहाँ के लोकल्स थे, जो ट्राइबल्स थे, इनके फेवर में ही आया था और इनके खिलाफ में जो भी लोग एक्सप्लॉयटेशन वाला चीज़, मतलब जो भी एक्ट वगैरह पास किया गया था, जो भी इस मनी लेंडर ने एक्सप्लॉयट करने के तरीके अपनाए थे, उसको भी रोक दिया गया था टीनेंसी एक्ट के थ्रू और फोर्स लेबर के अगेंस्ट थ्रू। क्लियर हो गया। नेक्स्ट आती है हमारी टीटू मीर की मूवमेंट। टीटू मीर की जो मूवमेंट है उसको बोलते हैं नार कालबेलिया अपराइजिंग, जो कि 1782 से 1831 के दौरान में हुई थी। यहाँ पर देखिए आपको याद क्या रखना है, यहाँ पर दो चीज़ें, दो तीन चीज़ें याद रखनी है। एक तो मूवमेंट का नाम याद रखना है, किस ईयर में हुआ है और इसका लीडर कौन है। बाकी तो चलिए ठीक है, जितने भी रीजंस वगैरह हैं ये सब तो काइंड ऑफ सेम सेम से ही है, लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ये जो आपका नार कालबेलिया है ये टीटू मीर या फिर मीर निथर अली के द्वारा स्टार्ट किया गया था। कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। This was against landlords mainly Hindu who imposed beer tax on the Farazi and British indigo planters. इनके जो है अगेंस्ट में स्टार्ट किया गया था। हालांकि ये जो नारकालबेरिया अपराइजिंग है बाद में वहाबी मोमेंट में जाकर के मिल गया था, तो ये ध्यान रखिएगा। और ये वहाबी मोमेंट एक तरीके से कम्युनल इन नेचर था। आगे बात करें पागलपंथीज मूवमेंट है, ये जो है करम शाह के द्वारा स्टार्ट किया गया था and it was again a fight against the opposition of this zamindars. Farazi movement आती है, फराजी जो होती है वो शरिया अल्लाह और दादू मियान के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ये क्या करते थे, जो भी बंगाल में ब्रिटिश इंट्रूडर्स हैं इनको भगाने का काम किया गया था। पबना मूवमेंट आता है, पबना 1873 से 1876 के बीच में कहाँ पर स्टार्ट हुआ था? पबना जगह पे स्टार्ट हुआ था जिसका जो बंगाल में है, बंगाल में जगह का नाम है यूसुफ सराय, यहाँ पर है ये। रीज़न अगेन वही ज़मींदारी सिस्टम ही रहेगा। तो कॉज क्या है? Efforts of zamindar to enhance rent beyond legal limit and to prevent tenant from acquiring occupancy right under act of 1859। क्या मेथड्स अपनाए गए थे? Agrarian league were formed, rent strike and legal battle against zamindar in court. और यहाँ पर ये जो कोर्ट केस किया गया था, देखिए यहाँ पर जो होता है लीगल बैटल लड़ी गई थी, और यहाँ पर जो फार्मर थे, जो पीजेंट्स थे, ये लोग सरप्राइजिंगली केस जीत गए थे। और जीतने के बाद अल्टीमेटली जो जुडिशरी थी इसने एक फरमान जारी किया, जजमेंट दिया कि अल्टीमेटली जो भी एक्सप्लॉयटेशन का केस चल रहा है इसको बंद करो। और इस चीज़ के लिए ब्रिटिश फोर्स, ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश ने एक कमेटी गठित कर दिया, एक कमेटी बना दिया और कहा कि we will review the act. तो रिव्यू करने के लिए काम किया गया था। इसमें कौन-कौन से लोग थे और इस तरीके से अगेन ये क्या है, लॉलीपॉप, दिस इज लॉलीपॉप, ठीक है। इसके मेन लीडर कौन-कौन है, नाम याद रखिएगा, ईशान चंद्र रॉय, शंभू पाल और खुदी मुल्ला, ये तीन लोग हैं, इंपॉर्टेंट लोग हैं। Consequence, appointment of inquiry committee and enactment of Enactment of Bengal tenancy act, जैसा कि यहाँ पर लॉलीपॉप दे दिया गया है। इसके आगे देखिए तीन इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं जो कि गांधी जी के द्वारा चलाए गए थे, जैसे एक है चंपारण सत्याग्रह, दूसरा है खेड़ा सत्याग्रह और तीसरा है बारदोली सत्याग्रह। बारदोली सत्याग्रह, इन तीनों के बारे में हम लोग डिटेल में बातें करेंगे जब हमारे गांधी जी का चर्चा होगा। तो फिलहाल अभी इसको गो थ्रू कर लेते हैं just for the sake of completion of this chapter. तो चंपारण सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था 1917 में। यहाँ पर एक तीन कठिया सिस्टम चलता था जो थ्री बाई ट्वेंटी पार्ट में इनको इंडिगो प्लांट करता, करना पड़ता था। कहाँ पर? चंपारण बिहार में। इसके, इसके अगेंस्ट में यहाँ पर राजकुमार शुक्ला जी थे जिन्होंने गांधी जी को इन्वाइट किया और कहा कि भाई आइए आप और यहाँ पर आप सिचुएशन को संभालिए। हालांकि इससे पहले गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में सेम इसी तरीके का सत्याग्रह मूवमेंट चला करके वहाँ पर जो सर्टिफिकेट सिस्टम चलता था उसको ख़त्म कराया था। उसी से प्रभावित होकर राजकुमार शुक्ला जी ने गांधी जी को इनवाइट किया गया था बिहार में चंपारण में कि आइए और ज़रा देखिए और बचाइए। Gandhi ji along with Rajendra Prasad, J B Kripalani and Mazhar ul Haq ये चंपारण पहुंचे और यहाँ पर सत्याग्रह किया गया और अल्टीमेटली जीत गए। और जीतने के बाद एक इंक्वायरी कमेटी बनी जिसमें गांधी जी खुद भी एक मेंबर थे और यहाँ पर रिकमेंडेशन आई कि ये जो तीन खटिया सिस्टम वगैरह है इन सब चीज़ को बंद कर देना चाहिए। और यहीं से गांधी जी की जो पॉपुलैरिटी है और गांधी जी के सत्याग्रह की जो पॉपुलैरिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। नेक्स्ट आगे आते हैं, खेड़ा सत्याग्रह नेक्स्ट ईयर ही हो गया था। यहाँ पर क्या है, क्रॉप फेल हो गई थी और इस कारण से यहाँ पर टैक्स सिस्टम को कहा जा रहा था कि यार नहीं देना चाहिए, लेकिन फिर भी ये लोग डिमांड कर रहे थे। कौन? ब्रिटिशर डिमांड कर रहे थे कि नहीं हमें टैक्स चाहिए और वो भी बढ़ा के चाहिए। होना क्या था? होना वही था, गांधी जी के लीडरशिप में पहुंचे और यहाँ पर नो टैक्स कैंपेन स्टार्ट कर दिया गया था पीजेंट्स के द्वारा कि हम टैक्स नहीं देंगे। यहाँ पर दो लोग और भी इंपॉर्टेंट है जो गांधी जी को सपोर्ट कर रहे थे, एक थे वल्लभ भाई पटेल और दूसरे हैं इंदूलाल याग्निक। इंदूलाल याग्निक का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि ये चीफ हेल्पर ऑफ गांधी जी थे। अंत में हुआ क्या? अंत में जो टैक्स था उसको फिलहाल के लिए अबॉलिश कर दिया गया था उस साल के लिए कि आपको टैक्स नहीं देना है, और एक वॉलंटियर बेसिस पर स्टार्ट किया गया था कि जो भी टैक्स देना चाहे दे सकता है, लेकिन कोई फोर्स नहीं करेगा। इन 1918 के बाद में peasant form their own organisation. कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन बना दिए गए थे? यहाँ पर दो ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए थे। एक थे यूपी किसान सभा जो गौरीशंकर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, यहाँ पर मदन मोहन मालवीय और इंद्र नारायण द्विवेदी भी सपोर्ट में थे। और दूसरा बनाया गया था अवध किसान सभा 1920 में, जहां पर इंपॉर्टेंट साहब हैं जिनका नाम है बाबा रामचंद्र। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू और गौरी शंकर भी थे, लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है वो है बाबा रामचंद्र और यहाँ पर इंपॉर्टेंट है गौरी शंकर मिश्र। नाम याद रखिएगा, हालांकि अभी हम लोग थोड़ी देर में इनके पर और डिस्कस करेंगे, ठीक है। The process of formation of independence peasant organisation यहीं से स्टार्ट हो जाती है और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेती है। Formation of Kisan Sabha in Bengal, Bihar, Punjab, Andhra Pradesh, हर जगह पर लगभग लगभग स्टार्ट हो गई थी।
यहाँ पर एक साहब है जिनका नाम है एन जी रांगा, और ये गांधी जी के अगेंस्ट में काम कर रहे थे। ये कह रहे थे गांधी जी को बुलाया जाना ये गलत तरीका है, ये नहीं बुलाया जाना चाहिए था। तो एन जी रांगा के बारे में ध्यान रखिएगा कि ही वॉज क्रिटिसाइजिंग गांधी। इसके अलावा एक साहब है जिनका नाम है बी वी रत्नाम, ये भी जो है इस पीजेंट मूवमेंट के लिए काफ़ी कुछ किए थे। ऑल इंडिया किसान सभा, ऑल इंडिया किसान कांग्रेस, ये सबसे पहले लखनऊ में स्टार्ट हुई थी। प्रेसिडेंट कौन थे? स्वामी सहजानंद, 1936 में। तो ये तीन फैक्ट बेसिकली आपके पास हैं। एक है यूपी किसान सभा, दूसरा है अवध किसान सभा और तीसरा है ऑल इंडिया किसान कांग्रेस। इन तीनों के बारे में ध्यान रखिएगा। This is super duper important fact. इसके बाद थोड़ी मोड़ी और भी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। जैसे एक हुआ था बिजोलिया मूवमेंट 1897-1941 के बीच में, जो कि राजस्थान में हुआ था, उदयपुर स्टेट मेवाड़ में। यहाँ पर भी क्या है, वही सब पुरानी चीज़ें, जमींदारी प्रथा के अगेंस्ट में ही रिवोल्ट। तो यहाँ पर भी peasantry in Rajasthan had to pay a large number of lac bag, यानी कि सेस इनको देना था, कस्टम ड्यूटी देना था, कुल मिलाकर के टैक्स देना था। And also perform begar in addition to heavy this land revenue which was half of the gross produce. यहाँ पर जो लीडर थे दो लोग हैं, नाम याद रखना अगेन इंपॉर्टेंट है, विजय सिंह पथिक और माणिक्य लाल वर्मा। दोनों लोगों का नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तीन फेज में चला था और अल्टीमेटली फ्यूडलिज्म पर अटैक हो गया था। ठीक है, अंत में हुआ क्या, अंत में यही ब्रिटिश ने एक कमेटी फॉर्म कर दी थी कि भाई चलो हम देखेंगे, तो कमेटी फॉर्म कर दिया गया था और अगेन लॉलीपॉप पकड़ा दिया गया था कि देखेंगे, डोंट वरी, हम लोग आपके एक्सप्लॉयटेशन से बचाएंगे। देखिए ये सब कमेटी वगैरह बना दी जा रही थी, इसीलिए जो लोग थे, जो पीपल थे, उनका ब्रिटिश क्राउन के प्रति एक अच्छा खासा विश्वास जगते जा रहा था। इनको ये नहीं दिख रहा था कि they are exploiting and they are going to exploit in future also, लेकिन कहीं ना कहीं एक लोगों के मन में आ गया था कि नहीं हो सकता है। ठीक है, 1928 में इसी तरीके से बारदोली मूवमेंट हुआ था, जो कि सूरत गुजरात में हुआ था। यहाँ पर हुआ क्या था कि लैंड रेवेन्यू को 22% से बढ़ा दिया गया था, जबकि जो क्रॉप्स थी वो फेल हो गई थी, और ऐसा नहीं लगातार फेल होते आ रही थी। अब यहाँ पर सरदार पटेल जो थे, मतलब जो वल्लभ भाई पटेल हैं, ये गए थे और कैंपेन इन्होंने चलाया था नो रिवेन्यू कैंपेन के नाम पर। खेड़ा में जिस तरीके से गांधी जी ने किया था, सेम वही यहाँ पर पटेल साहब ने किया था। और पटेल साहब को यहाँ पर जो यहाँ की महिलाएं थी, जो वुमेन थी, उन्होंने एक उपाधि इनको टाइटल दिया, दैट इज सरदार, और यहीं से अब से ही सरदार पटेल कहलाना ये शुरू हो गए थे। इनका टाइटल बहुत ज़्यादा फेमस हो गया था। It was Bardoli Satyagraha where Vallabh Bhai Patel got Sardar by women. Fact है, ध्यान रखिएगा। British were forced to withdraw enhancement of the land revenue, और इस तरीके से पटेल साहब की भी अब जो फेम है, ख्याति है, वो भी अब बढ़ जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं हम लोग पंजाब के बारे में देख लेते हैं। पंजाब में एक मूवमेंट हुआ था जिसका नाम था कूका मूवमेंट। कूका मूवमेंट को शुरुआत करने वाले, आगे बढ़ाने वाले थे भगत जवाहरमल, ध्यान रखिएगा।
This movement owned its activities due to working of All India Congress Committee. Actually, peasant movement which took place during the decade of 1920 and 30 were part of a struggle for independence. ये एक्चुअल में क्या है, सत्याग्रह, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, इन सब का पार्ट आगे बन गया था। लेकिन इसका जो जहर था वो पीजेंट मूवमेंट के नाम पर ही स्टार्ट हुआ था। जहर कहने का मतलब में जो फ्रस्ट्रेशन था। The peasant normally were against the British government और इसी तरीके से लोग जो है इसके खिलाफ बात कर रहे थे। इनका टारगेट क्या था? जमींदार, मनी लेंडर और जो लैंड टैक्स, जो भी कुछ उल्टा पुल्टा चीज़ करके रखें, एक्सप्लॉयटेशन वाले, सबको जड़ से उखाड़ देना है। सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट जैसे कि जलंधर, फिर आपका अमृतसर, होशियारपुर, लैलापुर, शेखपुरा, इन सब एरियाज में ये स्टार्ट किया गया था। मोस्ट ऑफ द पेजेंट जो थे वो सेल्फ कल्टिवेटिंग सिख थे और इन लोगों ने ही अगेंस्ट में चीज़ें की थी। और अंत में हुआ क्या, अंत में ये सारा मूवमेंट जो होता है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में बदल गया था और इस तरीके से ये पीजेंट मूवमेंट जो था वो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में कन्वर्ट हो गई थी चीज़ें। यहाँ पर देखिए जो तरीके अपनाए गए थे क्या, या तो आर्मी फोर्स का इस्तेमाल करके मारपीट करके, या फिर रिव्यू कमेटी बना करके, या फिर थोड़े मोड़े छोटे मोटे जो है एक्ट बना करके, जैसे कि डेप्ट रिलीफ एक्ट यूपी में, रेगुलेशन ऑफ अकाउंट एक्ट पंजाब में, रिलीफ ऑफ इंडेप्टेड एक्ट और मनी लेंडर्स अटैक। यहाँ पर एक साहब है जिनका नाम है कैथलीन गॉ, इन्होंने क्या है कि 77 पीजेंट अपराइजिंग के बारे में बताया था जब भी हम उन्होंने लिखा था। एक छोटा सा फैक्ट है, ध्यान रखिएगा इनके भी बारे में। इसके अलावा देखिए छोटे मोटे और भी चीज़ें हैं, उनका भी यहाँ पर बताया गया है चीज़ें, जैसे कि किसान सभा मूवमेंट के बारे में। हालांकि इनके बारे में हम लोगों ने देख लिया कि दो चीज़ें थीं, एक थी यूपी की किसान सभा और दूसरी थी अवध की किसान सभा। यहाँ पर गौरी शंकर मिश्रा और इंद्र नारायण द्विवेदी थे और बापा रामचंद्र जवाहरलाल नेहरू, ये लोग किसान सभा के मतलब अवध किसान सभा के साथ में थे। 1857 रिवोल्ट के बाद में ये जो अवध था ये अपने लैंड को वापस प्राप्त करने के लिए तमाम तरीके अपनाए जा रहे थे। तो प्रोमिनेंट लीडर कौन-कौन थे? झिंगूरी लाल और दुर्गापाल सिंह, इन दोनों लोगों का भी नाम याद रखिएगा। बाद में ऑल इंडिया किसान सभा कांग्रेस बना दी गई थी, जिसके साहब थे कौन थे? ये हमारे स्वामी सहजानंद सरस्वती और एन जी रांगा। ये लखनऊ 1936 में कमेटी में, कांग्रेस में बेसिकली ये चीज़ बनाई गई थी। अल्टीमेटली फैसपुरा सेशन में the Congress manifesto, specially agrarian policy, इन सब चीज़ों को लेकर के इलेक्शन स्ट्रॉन्ग एजेंडा किसानों का बनाया गया था। तो ये सब तरीके अपनाए गए थे जिनको आप ध्यान रखिएगा। छोटे मोटे और भी मोमेंट्स हैं जिनका ध्यान रखना है, जैसे एक सा एक है ईका मोमेंट 1921 में, 1921 के एंड में ये स्टार्ट हुई थी। और ये भी क्या है, हरदोई, बहराइच, सीतापुर, मतलब लखनऊ के आसपास के इलाके में बेसिकली ये मोमेंट स्टार्ट हुआ था। ये एक सिंबॉलिक रिलीजियस रिचुअल था which in which assembled peasant took vow that pay only recorded rent, not leave when evicted, refuse to force labor। और जितने भी अगेन जो भी एक्सप्लॉयटेशन वाली चीज़ें होंगी उसको ये लोग कहे कि हम नहीं करेंगे, जो भी यहाँ पर रिकॉर्डेड रेंट होगा केवल उसी को देंगे, इसके अलावा कुछ और नहीं देंगे। ये सब चीज़ें कही गई थी। पंचायत के डिसीजन जो भी होगा उसको मानेंगे, ना कि ब्रिटिश जुडिशियल के जो जजमेंट होंगे।
ये लीडरशिप जो है स्टार्ट की गई थी मदारी पासी यानी कि पासी कम्युनिटी के द्वारा स्टार्ट किया गया था और ये यादव कम्युनिटी भी इसमें सपोर्ट कर रही थी। तो ये दोनों कम्युनिटी का नाम ध्यान रखिएगा, state pcs Examination के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बाकी यहाँ पर जो लीडर है उनका नाम तो इंपॉर्टेंट है ही है, ठीक। इसके बाद एक और वॉर है जो है पॉलीगर वॉर। देखिए जो पॉलीगर वॉर हुआ था ये साउथ में कर्नाटक के इलाके में हुआ था। इनफैक्ट देखिए इस पर एक मूवी भी बनी हुई है and the name of the movie is, uh, this, um, Saiyaara करके एक मूवी है, सैयरा एंड, um, uh, इस तरीके से रामचंद्र रेड्डी करके कुछ मूवी बनी हुई है। So you can watch that movie और यहाँ से आपको पॉलीगर के बारे में और साउथ इंडिया के थोड़े से आपको इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के बारे में पता चल जाएगा कि आखिर में चीज़ें क्या हो रही थी। देखिए पॉलीगर कुछ खास नहीं है, ये भी एक तरीके के ज़मींदार ही होते थे, लेकिन ये ज़मींदार एक्सप्लॉइट नहीं करते थे अपने किसानों को, बल्कि सपोर्ट में एक बैलेंस सिस्टम बनाने के लिए रखा गया था। यहाँ पर जो ज़मींदार थे वो ज़मीन के मालिक कम, मैनेजर ज़्यादा थे, तो ये मैनेजर के तरीके से काम करते थे। इलाका क्या था? डिंडिगुल मालाबार आरकॉट का इलाका था। और यहाँ पर लैंड रेवेन्यू के अगेंस्ट में, क्योंकि ब्रिटिशर आ गए थे और ये लोग लैंड को अगेन हथियाने के लिए लैंड रेवेन्यू सिस्टम, महलवारी सिस्टम को ही यहाँ पर अप्लाई करने के लिए कह दिया गया था। तो यहाँ पर क्या था, अगेन अपराइजिंग हो ही जाएगी क्योंकि लैंड की वही यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो जो भी पॉलीगर अपराइजिंग जो थी वो मद्रास प्रेसिडेंसी में स्टार्ट हो गई थी अप टू 1856। अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं, जैसे तेभागा मोमेंट है। तेभागा मोमेंट बेसिकली ये नॉन वायलेंट मोमेंट था, ये ध्यान रखनिएगा क्योंकि यही एक मोमेंट था जो नॉन वायलेंट था, जिसमें गांधी जी नहीं थे फिर भी ये नॉन वायलेंट था। नॉर्थ बंगाल में था, फ्लड कमीशन एक बैठाई गई थी जो तेभागा यानी कि टू थर्ड, तीन भाग, बेसिकली टू थर्ड भाग हुआ क्या था यहाँ पर कि जो जमींदार थे, जमींदार और जो बेसिकली कल्टीवेटर्स थे, दिस कल्टीवेटर, कल्टीवेटर कहते थे टू थर्ड हमारा होगा और वन बाई थर्ड जो होता है वो जमींदार का होगा। लेकिन ये निगोसिएशन ही अल्टीमेटली क्या हुआ, इस तेभागा मोमेंट का एक कारण बन गया। तो यहाँ पर recommended two third share to the बेगा, ब-, बरगारदार, बेसिकली जो जमींदार है, एंड शेयर क्रॉपर जो थे इनको भी जो है दे दिया गया था वन हाफ शेयर। तो 50 से ज़्यादा ये डिमांड कर रहे थे बेसिकली। इनको बोला जाता था बक चसियो धार। ध्यान रखिएगा ये सब टेक्निकल टर्म्स हैं जिन पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे Prelims Examination में। बगरदार क्या होते हैं और बकचसियारदार क्या होते हैं, ठीक है। मेन यहाँ पर पार्टिसिपेंट कौन-कौन से थे, मुस्लिम पीजेंट थे और राजसी कम्युनिटी थी। मूवमेंट किस तरीके से खत्म हुआ, यहाँ पर क्या है, बरगरदारी एक बिल आया था and it intensified repression against the popularisation of the agitation for the separate Bengal and renewed riots in Calcutta. और इस तरीके से जो डिमांड हो रही थी उस पर एक कमेटी बिठा दी गई थी और ये कहा गया था कि आगे हम लोग इसको देख लेंगे, और इस तरीके से इस मोमेंट को भी ख़त्म कर दिया गया था। ये ध्यान रखिएगा, ये जो तेभागा मोमेंट है बहुत बात की कहानी है, 1946-47 की कहानी है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंट इंडिया के दौरान में ये डिमांड उठ रही थी। तेलंगाना मोमेंट के बारे में बात करें तो देखिए तेलंगाना में ये हुआ था। Again this is not as such not, uh, some having some importance. यहाँ पर क्या है, बिगेस्ट पीजेंट गोरिल्ला वॉर हुआ था मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की। Force exploitation by Deshmukh, Jagirdar, Doras जो कि लैंडलॉर्ड थे, in form of forced labour, वेथी and illegal extraction of the peasant. कुल मिलाकर के चीज़ें देखिए वही हैं, सेम रीजंस है, कहीं पर भी रीज़न अलग-अलग नहीं है। बट यहाँ पर करना आपको यही है कि जो टेक्निकल चीज़ें हैं उनका नाम याद रखना है, जैसे दोराज हो गए या फिर वेथी हो गई। क्या होती है वेथी? फोर्स लेबर को बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर वन सेकेंड यार, या यहाँ पर जो, हाँ, यहाँ पर क्या है कि Andhra Mahasabha had lead local struggle against them. Uprising जो है 1946 में अगेन स्टार्ट हुई थी। It was suppressed by Nizam Razakar. Nizam Razakar का नाम आप लोग जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो हम लोग जब मिडिवल हिस्ट्री कंप्लीट करेंगे तो अच्छे से जान जाएंगे रजाकार किसको बोला जाता था, ठीक है। And fizzled out about the Indian security forces took over Hyderabad, ठीक है। तो ये थी बेसिकली पूरी Peasant Movement की कहानी, सारी चीज़ें हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। और इसको क्या है, थोड़ा सा आपको रट्टा मारने वाली चीज़ें हैं क्योंकि यहाँ पर फैक्ट्स वगैरह थोड़े ज़्यादा हैं और एग्जामिनेशन में फैक्ट्स भी पूछे जाते हैं। और बाकी क्या रीजंस है, क्या कॉन्सिक्वेंसेज हुए थे, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली हैं। तो फिलहाल हम लोग यहीं पर स्टॉप कर रहे हैं। इसको आप लोग गो थ्रू करिएगा, अगर कोई डाउट रहेगा तो फिर अपने डाउट्स को पूछिएगा। और इसके अलावा you can join the YouTube channel button, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा you, uh, join button, and, uh, for the materials and, uh, all everything you can join that GS section, and, uh, from then, uh, you will get all the material and everything. चलिए खैर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.